हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अलजेब्रा। आज का टॉपिक है आपका अलजेब्रा, जिसमें हम लोग अलजेब्रा की शुरुआत करेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और यहाँ से आपके प्री में मिनिमम दो से तीन क्वेश्चन आते हैं और मेंस में देखा जाए तो टेन से ज़्यादा होते हैं। किसी किसी साल तेरह चौदह क्वेश्चन भी होते हैं, किसी साल दस भी होते हैं। ठीक है, तो इतने क्वेश्चन यहाँ से आपको मिलते हैं। तो अगर इसका वेटेज देखा जाए, अगर इसका वेटेज देखा जाए तो बहुत ज़्यादा है। एक तरीके से देखा जाए तो एडवांस में इसका ये ट्वेंटी फाइव परसेंट बोल सकते हैं इसको हम लोग। अब दूसरी बात करें तो ये टॉपिक कैसा है, इजी है या फिर मुश्किल वाले में आता है? तो ये बहुत इजी टॉपिक होता है। अगर अलजेब्रा के क्वेश्चनों की हम बात करें तो इसके सभी क्वेश्चनों को आप चाहें तो ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम टेन सेकंड होते हैं इस क्वेश्चनों को लगाने का। अगर आप टेन सेकंड से ज़्यादा ले रहे हैं, इसका मतलब आप गलत तरीके से इसको सॉल्व कर रहे हैं। यानी आपको हर एक क्वेश्चन को क्या करना है, मैक्सिमम टेन सेकंड में सॉल्व करना देखने के बाद, ठीक है, तभी आप इसको क्या कर रहे हैं कि सही तरीके से लगा रहे हैं। तो आपको जो अप्रोच सिखाया जाएगा, जो बताया जाएगा, वो क्या होगा, बहुत ही यूनिक होगा, जिससे आप बस प्रैक्टिस आपको सिर्फ करना है। अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप क्वेश्चन को देख के डायरेक्ट लगाना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास टॉपिक आज का है अलजेब्रा। और सबसे पहला चीज इसके अंदर हम लोग जो पढ़ेंगे, पहला टॉपिक जो होगा इसका बेसिक, बेसिक फार्मूला। सबसे पहला टॉपिक जो होगा हमारा इसमें क्या होगा, बेसिक फार्मूला होगा। नरेंद्र सिंह, अच्छा नरेंद्र सिंह नाम है आपका, ओके। नल मतलब नरेंद्र सिंह, ओके। नाम अपना चेंज कर सकते हैं वहां पे, ठीक है, ऑप्शन आता है चेंज करने का। सेटिंग जहां पे होता है क्लिक करके वहां पे एडिट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मधुसू-, मधुसूदन वर्मा जी भी आ गए हैं। तो, तो आप चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। वैसे भी बहुत सारे लोग आ गए हैं और बहुत सारे लोग अभी आएंगे। तो बेसिक फार्मूला क्या होता है, देखिए सबसे बेसिक टॉपिक अलजेब्रा का क्या होता है, बेसिक फार्मूले, जिसमें हम फार्मूला के बारे में डिस्कस करते हैं। कैसा फार्मूला, जैसे सबसे बेसिक फार्मूला हमारा क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर की बात करते हैं। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर फार्मूला क्या होता है, अगर इसको देखा जाए, ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो होता है ये होता है हमारा A square B square plus two A B. अब कुछ लोग सोचेंगे, ठीक है, अब कुछ लोग सोचेंगे इसके बारे में कि ये कैसे, अम, बना फार्मूला, ठीक है, ये फार्मूला कैसे बना, इसके बारे में अगर डिस्कस करना हो तो इसको देखा जाए सबसे पहले <clears throat> कि ये फार्मूला, अच्छा आप लोगों को वीडियो तो क्लियर दिख रहा होगा, थोड़ा सा हमको बता देंगे वीडियो क्या आप लोग क्लियर देख पा रहे हैं?
टीचर बनने के लिए एडवाइस दें, टीचर बनना चाहते हैं तो जरूर आप अलग से संपर्क करिएगा, टीचर बनने का एडवाइस जरूर दिया जाएगा आपको। तो टीचर क्यों बनना चाहते हैं? अच्छा, वीडियो अब छोटा तो नहीं दिख रहा ना, ऐसा सब कुछ क्लियर है जैसा नॉर्मल दिखता था वैसे? एक बार सर ऐप पे देख लीजिएगा आप, क्या विजिबल है, या मैं एक बार चेक कर लेता हूँ।
अभी हुआ क्या शुरू से? अच्छा, इससे हो रखा है। तुम हट जा पहली बात तो।
चलिए ठीक है, अब बिल्कुल ओके है, सब कुछ सही है। अब आगे हम लोग करते हैं। ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर होता है ये होता है A square B square plus कितना होता है टू ए बी। अब बात आपके सामने ये आती है कि ये बनता कैसे है, कैसे बनता है, तो चलिए देखते हैं। इसके नाम में क्या लिखा हुआ है, ए प्लस बी का स्क्वायर। स्क्वायर का मतलब क्या होता है, अगर ज्योमेट्री में देखा जाए तो स्क्वायर क्या होता है हमारा, एक ऐसी आकृति होती है जिसकी चारों भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। ए प्लस बी के होल स्क्वायर का मतलब क्या हुआ कि स्क्वायर, इसमें जो वर्ड आया है हमारे पास वर्ग, वर्ग का मतलब एक ऐसी आकृति जिसकी चारों भुजाएं क्या होती है, बराबर। तो जैसे अगर एक छोटा सा स्क्वायर हम ले लें, अगर छोटा सा स्क्वायर का मतलब जैसे हमने ये ले लिया जिसकी साइड ए मान लेते हैं, इसकी साइड हमने क्या ले लिया, ए ले लिया, तो इसका एरिया जो होगा वो कितना होगा, ए स्क्वायर, हम ऐसा लिख सकते हैं। इसका एरिया कितना होगा, ए स्क्वायर होगा। दूसरा चीज हमारे पास क्या आता है कि अगर एक ऐसा स्क्वायर आपको दे दिया जाए, एक ऐसा स्क्वायर दे दिया जाए जिसकी साइड यहां तक तो ए है और इसके आगे में बी है, ऐसा भी लिख सकते हैं हम लोग, ये वाला ए और ये वाला बी, और इसको देखिए अगर स्क्वायर होगा तो इसकी चारों भुजाएं क्या होंगी, बराबर होंगी, तो ये वाला भी ए होगा, ये वाला भी बी होगा, ये वाला भी ए होगा, ये वाला भी बी होगा, और ये वाला भी ए होगा और ये भी बी होगा। मतलब देखिए ये भी ए प्लस बी, ये भी ए प्लस बी और ये भी ए प्लस बी और ए प्लस बी। अब इसका फार्मूला अगर आपको बनाना है तो देखिए ये इसके सामने है तो ये भी ए हो जाएगा, ये तीनों बराबर होंगे, ये ए है तो ये भी ए होगा और ये भी ए है, ये बी है तो ये वाला भी क्या होगा, ये तीनों बराबर होंगे। अब यहां से इन चारों को देखिए, चारों भुजाएं इसकी बराबर, यानी इसका एरिया कितना होगा, ए स्क्वायर। अगर ये वाला बी है तो ये भी बी होगा, तो इसका एरिया कितना होगा, बी स्क्वायर, ये वाला ए स्क्वायर, और ये रेक्टेंगल बन जाएगा। रेक्टेंगल मतलब ये कितना होगा हमारे पास, ए बी होगा। ये रेक्टेंगल है तो ये भी कितना होगा, ए बी। इसका एरिया क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई। अब इनको देखिए ए स्क्वायर और बी स्क्वायर यहाँ दिख गया आपको, और ए बी और ए बी दोनों जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास, टू ए बी हो जाएगा। ए बी और ए बी मिलकर कितना हो जाएगा, टू ए बी हो जाएगा। बाकी आप चाहें तो इन दोनों को गुणा करके भी इसको निकाल सकते हैं, ऐसा जानना जरूरी नहीं है कि इसको पूरा प्रूव करें कैसे आया ये। तो ये हमारे पास क्या हो गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब ये क्यों पढ़ते हैं हम लोग, यहाँ से क्या क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ए प्लस बी के फार्मूले से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। इसके साथ एक छोटा सा और फार्मूला देख लेते हैं, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ए माइनस बी मतलब ये, ये भी देखिए फार्मूला सिर्फ हमारे पास एक ही है, बस यहाँ पे b जो था वो माइनस में हो गया, ठीक है। और ये b जब माइनस में कर देंगे तो ये देखिए फार्मूला यही लगेगा, a का स्क्वायर पहले से a स्क्वायर था, b का स्क्वायर अगर माइनस बी का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, प्लस हो जाएगा, और प्लस में two into A into minus B कर देंगे तो ये हमारे पास कितना हो गया, A square plus B square minus में टू ए बी हो गया। इसलिए ये फार्मूला क्या हो गया हमारे पास, माइनस टू ए बी हो गया, ठीक है। ये फार्मूला क्या हो गया हमारे पास, A square B square minus two A B होगा। ध्यान रखेंगे ए माइनस बी के वाले फार्मूले में, ए माइनस बी का होल स्क्वायर फार्मूले में ये भी प्लस ही होता है, माइनस सिर्फ इसके साथ आता है, और इसमें तो तीनों के तीनों क्या होते हैं। <clears throat> जरूर
भाई लैपटॉप लाया?
संतोष सिंह जी। अब हम लोग इस पे और थोड़ा सा डिस्कस करते हैं इस फार्मूले पे, और क्या-क्या कर सकते हैं इस
ये फिर लैपटॉप लाया क्या वाला?
पे। नहीं, आगे देखा जाए। <clears throat> नीतीश कुमार जी गुड आफ्टरनून। अब आगे अगर हम लोग इसको देखें तो आगे इसमें हमको क्या पढ़ना है, हमने अभी अभी बताया आपको ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये होता है हमारे पास A square plus B square plus two A B. दूसरा हमारे पास क्या होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये होता है कितना, A square plus B square minus two A B. अगर इन दोनों को ऐड कर दिया जाए, अगर इन दोनों को ऐड कर दिया जाए, ये पहला था हमारे पास और ये हमारे पास क्या था, दूसरा था। अगर इस पहले वाले को और दूसरे वाले को ऐड कर दिया जाए तो क्या बनेगा, देखिए ये दोनों जुड़ जाएंगे तो ए प्लस बी का क्या होगा, यहाँ पे होल स्क्वायर हो जाएगा। दूसरा हमारे पास ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, और ऐड करेंगे तो ये दोनों कट जाएंगे और यहाँ बचेगा two A square plus B square. अच्छा, इसको ऐसा भी लिखा जा सकता है, कैसे, ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर और नीचे में कितना होगा, A square plus B square. अगर ए स्क्वायर बी स्क्वायर को इसके नीचे लेके चले जाएंगे तो यहाँ पे सिर्फ क्या आएगा आपके पास, दो। और ये पूछा जाता है कभी-कभी, ऐसा सेट करके दिया जाता है आपके एग्जाम में। अब फिर इसके आगे देखा जाए, अगर इन दोनों को घटा दिया जाए, अगर हम पहले वाले को दूसरे के साथ घटा दें तो देखिए हमारे पास क्या आएगा। अगर पहले वाले को दूसरे के साथ घटा दिया जाए तो ये हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस में ए माइनस बी का होल स्क्वायर अगर इनको घटाएंगे तो ये माइनस, ये माइनस, ये वाला क्या होगा प्लस, तो ये दोनों कट जाएंगे। यहाँ पे टू ए बी और टू ए बी मिलकर कितना आ जाएगा, फोर ए बी हो जाएगा। तो यहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, आगे देखा जाएगा कि कैसे यहाँ से क्वेश्चन अप्लाई करेंगे, कैसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है, वो हम लोग अभी थोड़ा देर में ही देख लेंगे। तो आगे की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट देखा जाए, नेक्स्ट जो हमारे पास है कि अगर इसको ऐसा लिखा जाए, अगर हम सिर्फ इसको एक नंबर ले लें और इसी का रेसिप्रोकल ले लें और इनका होल स्क्वायर किया जाए, एक नंबर हमने लिया और इसी का क्या लिया, रेसिप्रोकल, अगर इसका होल स्क्वायर करें तो ये स्क्वायर देखिए कितना आएगा हमारे पास, x square <coughs> plus one by x square plus two into x into one by x, ये वाला एक्स इस वाले एक्स से कट जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं क्योंकि ये संख्या और ये दोनों संख्याएं आपस में क्या है, रेसिप्रोकल है। रेसिप्रोकल का मतलब क्या होता है कि अगर ए बी रेसिप्रोकल है तो इन दोनों गुणनफल वन होगा। तो अगर एक्स और वन बाई एक्स एक दूसरे के रेसिप्रोकल है इसलिए इन दोनों का गुणा करेंगे तो कितना आएगा, वन। अगर हम वाई और वन बाई वाई ले लें तो इन दोनों गुणा करने पे भी क्या आएगा, वन आएगा। अगर हम यहाँ पे ए बाई बी ले लें और यहाँ पे बी बाई ए ले लें तो ये भी कितना आएगा, वन। मतलब ये दोनों एक दूसरे क्या होंगे, रेसिप्रोकल होंगे, ठीक है। तो रेसिप्रोकल का मतलब ये हुआ कि इन दो, दोनों संख्याओं को गुणा करने पे क्या आना चाहिए आपके पास, वन आना चाहिए, तब ये क्या होंगे, रेसिप्रोकल होंगे। अच्छा, ये अगर आपने कर लिया तो यहाँ से एक छोटा सा चीज समझिएगा, अगर इसकी वैल्यू कई बार पूछी जाती है आपसे, जैसे अगर मैं क्वेश्चन ऐसा एक छोटा सा दे दूं कि यदि, यदि x plus one by x की वैल्यू आपके पास के दिया हो और फाइंड करना हो आपको x square plus one by x square की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। अगर x plus one by x की वैल्यू के हो और क्या निकालना हो, x square plus one by x square की वैल्यू निकालनी हो, तो यहां से देखिए क्या होगा कि अभी हमने देखा था कि अगर इस x square plus one by x square की वैल्यू निकालनी है तो यहाँ पे दो रहेगा और ये वाला तो हमारे पास है ही। तो चलिए स्क्वायर कर लेते हैं एक बार फिर से इसको। तो ये हो जाएगा x square plus one by x square plus में टू बराबर में क्या आएगा, के स्क्वायर आ जाएगा। ये वाला दो इधर लेके चले जाएंगे तो यहाँ से x square plus one by x square की जो वैल्यू आ जाएगी वो के स्क्वायर माइनस में टू हो जाएगी। के स्क्वायर माइनस में क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। अब ये के स्क्वायर माइनस टू हमारे पास आ गया। अब यहाँ से देखिए क्या होगा कि अब कोई भी नंबर में देखिए ध्यान से, अब आपको ओवरऑल समझना क्या है कि जब भी पावर देखिए यहाँ पे डबल होगा, पावर क्या होगा, डबल। डबल मतलब कैसा, वो मैं बताता हूं आपको।
डबल का मतलब ऐसा दिया हो, या तो फिर आप इसको ऐसे लिख लेंगे, इसको ऐसे लिख सकते हैं कि x plus one by x की वैल्यू अगर हमारे पास क्या दिया हो, k दिया हो, और यहाँ से हमको जाना हो x square plus one by x square पे, तो यहाँ बस आपको एक ही चीज़ देखना है ऐसे क्वेश्चनों में। सबसे पहले देखिए कैसे समझेंगे, पहले तो ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल होने चाहिए, मतलब इन दोनों का गुणनफल कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए, यानी जो वैल्यू यहाँ पे दी हो वही वैल्यू यहाँ पे होनी चाहिए। ये दोनों क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। पहला पॉइंट ये होगा दोनों सेम होने चाहिए। अगर यहाँ ए है तो यहाँ भी ए, यहाँ बी है तो यहाँ बी, यहाँ ए बाई बी है तो यहाँ पे बी बाई ए होने चाहिए। तो ये दोनों सेम होने चाहिए, इनकी वैल्यू कुछ भी दिया हो, ठीक है। पहला कंडीशन क्या होगा, दोनों सेम होने चाहिए। दूसरा कंडीशन होगा कि इनका पावर चेक करेंगे, पावर कितना दिया है, पावर वन दिया है, कोई दिक्कत नहीं। फिर दूसरे वाले में देखें क्या दोनों जगह सेम ही है, तो हाँ दोनों जगह सेम है। अब पावर देखिए कि पावर कितना गुना हो रहा है, पावर एक से दो हो रहा है, मतलब कितना गुना पे हो रहा है, दो गुना हो रहा है। तो जब भी पावर दो गुना होगा, पावर दो गुना होगा तो हम क्या करेंगे, जो भी वैल्यू दिया होगा उसका हम कर लेंगे स्क्वायर और इसमें घटा लेंगे दो। जब भी हमारे पास क्या होगा, पावर दो गुना होगा तो जो भी वैल्यू दिया होगा उसका स्क्वायर कर लेंगे और उसमें कितना घटाएंगे हम, दो घटा लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि के का स्क्वायर कर लेंगे और इसमें हम दो क्या कर लेंगे, माइनस कर लेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, हमेशा यही आपको करना है। अब जैसे क्वेश्चन से हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन देखा जाए, कुछ क्वेश्चन से समझते हैं। क्वेश्चन हमारे पास ऐसा हो सकता है कि जैसे हमने दे दिया x plus one by x की वैल्यू हमने दे दिया पाँच और फाइंड करना हो हमको x square plus one by x square, ठीक है, ये हमको निकालना है। तो यहाँ पे हमारे पास एक, यहाँ पे भी एक, और हमने देखा कि पावर यहाँ से डबल हो रहा है। पहला चीज़ आपको देखना था डबल, दूसरा चीज़ आपको देखना है क्या ये दोनों जगह सेम है, तो सेम है पहले से, मतलब एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं। तो यहाँ बहुत आसानी से आप बता सकते थे कि ये हमारे पास कितना होगा कि अगर ये पाँच है तो ये पाँच का स्क्वायर माइनस दो होगा, मतलब कितना आ जाएगा, तेईस आ जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास कितना आ जाएगा, तेईस आ जाएगा। दूसरा चीज अगर देखा जाए ध्यान से, दूसरा चीज कि अगर मैं क्वेश्चन को ऐसा लिख देता x के पावर सौ प्लस वन अपान एक्स के पावर सौ, इसकी वैल्यू अगर हम दे देता आपको दस, और फिर आपसे पूछते हैं हम कि फाइंड करिए x के पावर दो सौ प्लस वन अपान एक्स के पावर दो सौ, ठीक है। ध्यान समझिएगा, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे कि यहाँ सौ सौ है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे दोनों जगह सेम है कि नहीं सेम है, दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल है कि नहीं, तो दोनों एक दूसरे के क्या है, रेसिप्रोकल भी है। यहाँ पे अगर ध्यान से देखा जाए तो दोनों एक दूसरे के क्या है, रेसिप्रोकल भी है, ठीक है, दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं। अच्छा, ये थोड़ा सा यहाँ पे अलग आ रहा है ये, हाँ जी बिल्कुल सही है। अच्छा आंसर आने लगे 98। आप लोग तो बहुत जल्दी समझ गए फिर इसको, इतना तो आप पहले से ही जानते होंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास 100 है और यहाँ पे 200 है। पावर क्या हुआ है, डबल हुआ है। पावर को क्या किया गया है, डबल, और दोनों जगह सेम सेम डेटा है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ से हम इसको डबल कर देंगे। डबल का मतलब यहाँ से ये डबल होगा, यानी ये कितना गुना होगा, दो गुना होगा। मतलब हम जो भी वैल्यू यहाँ दिया होगा इसका क्या करेंगे, स्क्वायर, और इसमें दो घटा लेंगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास, ये 98 हो जाएगा। ये कितना हो गया, 98 हो गया। तो आपको इस कॉन्सेप्ट में सिर्फ यही समझना है कि पावर कभी भी अगर डबल होगा, पावर कभी भी क्या होगा, डबल, दो गुना होगा, तो आपको क्या ध्यान रखना है, आपको ध्यान रखना है कि जो भी नंबर दिया होगा उसका स्क्वायर करके हम क्या करेंगे, दो घटा लेंगे। पाँच मतलब तेईस, छः मतलब चौंतीस, जो भी नंबर दिया हो, तीन मतलब सात, ऐसे सोचना होगा। दस मतलब नाइन्टी एट, छः मतलब थर्टी फोर, अगर हमने आठ बोला मतलब बासठ, ऐसे दिखना चाहिए आपको, ठीक है। वैसे ये भी बहुत ईजी है, इतना तो आप सोच ही सकते हैं। अच्छा थोड़ा सा इसमें चेंज करते हैं हम लोग। अगर हम इसको ऐसा लिख दें, इसको भी लगाएंगे आप साथ में, क्या देखना आपको कि अगर मैंने ऐसा लिख दिया कि x plus one upon x plus three बराबर वन, और फाइंड करना था आपको x plus three का whole square plus one upon x plus three का होल स्क्वायर, इसका आंसर क्या होगा? अगर x plus one upon x plus three बराबर कितना दिया है वन, और आपको निकालना है x plus three का whole square plus one upon x plus three का होल स्क्वायर, फिर क्या होगा? ऐसे क्वेश्चनों का आंसर सिर्फ आपको दो सेकंड में ही देने होते हैं, ठीक है। मतलब क्वेश्चन देख लिए उसके बाद दो सेकंड में आंसर आ जाना चाहिए सोचने के लिए। तो शायद कमेंट और हम लोगों के वीडियो के बीच में शायद दस सेकंड का अंतर होता है, तो मैं वेट कर लेता हूँ, आप लोग बताएंगे आंसर कितना होगा। क्या क्वेश्चन में दिया है, x plus one upon x plus three की वैल्यू वन है और आपको ये निकालना हुआ है। यानी जो भी हम आपको अभी बता रहे बोल रहे हैं वो आपको पाँच छः सेकंड बाद ही सुनाई देता है, ठीक है। तो आंसर किसी का कुछ आया? सौरभ यादव जी ने बताया दो आएगा। अच्छा दो तो नहीं आएगा, आप बताइए।
अब इतने आसान क्वेश्चन में फिर आप लोग सब लोग चुप हो गए, कोई आंसर नहीं दे रहा है। अच्छा, सौरभ यादव जी ने फिर से आंसर दिया, शायद इस बार आपका आंसर सही है। तो इतना डरना नहीं आपको, ये छोटे छोटे क्वेश्चन है। अभी तो मैंने जीरो लेवल से भी नीचे वाले लेवल की बात कर रहा हूँ। अभी अलजेब्रा का क्या है, ये बेसिक चीज है। बेसिक मतलब ये बेसिक क्लास है, बेसिक चीज समझना आपको, उसके बाद धीरे धीरे हम लोग लेवल में आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, सबसे पहले मैंने बताया था क्या चेक करना होता है कि क्या ये दोनों जगह सेम है, मतलब ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं कि नहीं है। तो रेसिप्रोकल नहीं है, यहाँ एक्स है तो यहाँ one upon x plus three है, दोनों जगह सेम नहीं है। तो पहला तो यहीं पे गलत हो गया। पहला काम क्या होगा, इन दोनों को सेम करना। सेम कैसे करेंगे, इसमें तीन जोड़ लेते हैं, यहाँ तीन है, यहाँ तो जोड़ नहीं सकते कुछ, घटा नहीं सकते, तो यहाँ पे जोड़ लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एक्स प्लस थ्री अपने मर्जी से कर लिया, और ये पहले से यहाँ पे एक्स प्लस थ्री था, अब यहाँ वन था और ये तीन अगर इधर जोड़े हैं तो तीन यहाँ भी जोड़ना पड़ेगा, मतलब अब ये कितना हो गया, चार हो गया। अब ये चार हो गया और पावर यहाँ पे एक और यहाँ भी एक और पावर दो गुना है, पावर दो गुना है, इसका मतलब जो भी नंबर होगा उसका स्क्वायर करेंगे, दो घटा लेंगे, तो कितना होगा ये फोर्टीन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, फोर्टीन। बहुत आसान सा था, अब समझ गए तो ठीक है, नहीं तो फिर से बताइए। कई लोगों के गलत आंसर दिखा दे रहा है, माइनस वन कोई बता रहा है, कोई सात बता रहा है, तो फोर्टीन आंसर आएगा, फोर्टीन। फोर्टीन के लिए एकदम रेडी रहें, फोर्टीन बिल्कुल सही आंसर है। आगे थोड़ा सा और चेंज करते हैं इसमें, इस बार हमने इसको कर दिया सेवन और इसको हमने कर दिया माइनस दो, और यहाँ फाइंड करना है x minus two का whole square plus one upon x minus two का होल स्क्वायर। अब कितना आएगा, अभी हम आपको बेसिक बेसिक चीज़ समझाने की कोशिश कर रहे हैं जो आगे आपको ज़रूरत पड़ेंगी, ठीक है। तो आपको ये ध्यान देना होता है कि हमेशा ये दोनों क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। हम पहले इसको सिखाएंगे, जब सेम नहीं होगा तो क्या करेंगे वो भी सिखाएंगे अभी, ठीक है। जहां बदल भी नहीं पाएंगे, जैसे यहाँ पे क्या होगा कि इसको सेम करना बहुत आसान है, इसको बहुत आसानी से आप क्या कर सकते हैं, सेम कर सकते हैं, ठीक है। इसको बहुत आसानी से क्या कर सकते हैं, सेम कर सकते हैं। तो थोड़ा सा आपको क्या ध्यान रखना है कि पहले इन दोनों को सेम करना होगा और आंसर यहाँ आने लगे, तेईस आ गया, तो बहुत आसान, बहुत अच्छा अमन राज जी तेईस तेईस, अच्छा बहुत लोगों के तेईस आ गए, ओके, हम तो देख ही नहीं पा रहे हैं। इतना जल्दी आंसर नहीं करना है, ठीक है। आपको दस सेकंड का समय दिया गया तो दस सेकंड में करेंगे। यहाँ पे कुछ नहीं करना है, दो घटा लेना है यहाँ पे। देखिए अब हर बार मैं लिखूंगा नहीं, यहाँ दो घटाएंगे तो यहाँ भी दो घट जाएगा, तो ये अब पांच बन गया, तो ये पांच का स्क्वायर माइनस दो कितना हो जाएगा, ये तेईस हो जाएगा।
फिर से सोचिए और सोचते हैं। अब इस क्वेश्चन को कैसे दे, देगा आपको आपके एग्जाम में, आप थोड़ा सा इस पे विचार करते हैं। चलिए ये तो लग गया कि तेईस आ जाएगा। अब आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, कभी-कभी क्या करता है वो चीज भी समझना होगा आपको। ये x तो यहाँ दिया रहेगा, इसी के साथ गुणा कर लेगा x minus two का, और ये तो हो जाएगा प्लस वन होगा, और ये वाला इधर गुणा हो जाएगा। ये हमारे पास कितना था यहाँ पे सेवन दिया था हमने, इस बार हमने सेवन दिया था तो हमने seven into x minus two कर लिया, ठीक है। अब क्वेश्चन में ये दिया रहेगा, या तो फिर आपको क्वेश्चन में ऐसे भी दिया जा सकता है इसको कि x bracket में x minus two और माइनस में सेवन एक्स माइनस टू बराबर में माइनस वन, तो ज्ञात करिए x minus two का whole square plus one upon x minus two का होल स्क्वायर। क्वेश्चन बनाना सीखते हैं, ठीक है, क्वेश्चन बनाना सीखते हैं कि कैसे कैसे नए क्वेश्चन फॉर्म होते हैं, वो जानना ज़्यादा जरूरी है। देखिए जो पुराने पैटर्न आते हैं हमेशा से, तो पुराने पैटर्न तो सभी लोग लगा लेंगे। जैसे अभी मैं पुराना पैटर्न ही बता रहा था, लेकिन धीरे धीरे वहां से मैं आपको नए तरफ ले चलूंगा कि नए क्वेश्चन कहाँ से बनना शुरू होते हैं, वो जानना ज़्यादा जरूरी है। जब आप बेसिक बेसिक क्वेश्चनों से नए क्वेश्चन बनाना सीख लेंगे तो आप नए क्वेश्चन और आसानी से मतलब समझ लेंगे। जैसे कोई भी नया क्वेश्चन बना है अलजेब्रा में, और नए क्वेश्चन जो बनते हैं वो पुराने क्वेश्चनों से ही फॉर्म करके नए थोड़ा इसी को चेंज कर दिया जाता है, किसी को अलग तरीके से लिख दिया जाता है, वो ऐसा चेंज करके ही बनाया जाता है। अब देखिए इसी क्वेश्चन को मैंने ऐसे लिख दिया और ऐसे लोग क्या होंगे देखेंगे और कंफ्यूज किया, ऐसा तो हमने पढ़ा ही नहीं था, ठीक है। आंसर वही आने वाला है, तेईस था तो तेईस ही आएगा, लेकिन इसको बस लिखने का तरीका अलग दिया गया है, ये भी आप जानते रहेंगे, ठीक है। ये जानना आपके लिए ज़्यादा जरूरी है। कभी-कभी इसमें मल्टीप्लाई भी कर सकता है, इसको कॉमन भी दे सकता है, ठीक है, ऐसा भी लिखा जा सकता था। अब देखिए या तो ये दे दिया, या तो इसको ऐसा भी लिखा हो सकता है, या तो इसको ऐसा दे दे, या तो इसको ऐसा दे दे, या तो इसका एक स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, ये ज़्यादा टाइम पूछ लिए जाते हैं। X माइनस टू कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से x minus कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, और इसकी वैल्यू माइनस होगी, फिर से इसके बारे में पूछा जाएगा, ठीक है, फिर से इसके बारे में पूछा जाएगा कि ये कितना होगा, तो ये भी क्या होगा, तेईस ही होगा, ये भी कितना होगा, तेईस होगा। <clears throat> यहाँ तक आप समझ गए होंगे हमारे हिसाब से, अगर नहीं समझे होंगे तो मैं बताऊंगा आपको कैसे करेंगे, ठीक है। एक मैं और बनाने, बनाने की कोशिश करता हूं आपके लिए एक नया, ठीक है। फिर से सोचिए, आप नए की तरफ चलिए, ठीक है, नए क्वेश्चन कैसे फॉर्म होंगे उसके बारे में सोचते हैं। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप बताएंगे हमको, ठीक है। मैं आपके लिए हर जितने बार मैं चाहूँगा लिखूंगा और नए क्वेश्चन बन जाएंगे आपके लिए, कोई पुराना क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे प्रीवियस ईयर, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं यहाँ पे अलजेब्रा में। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का मतलब लोग रटे हुए हैं, क्वेश्चन देखते ही आंसर आ जाते हैं उसमें, और वैसा भी लेवल भी नहीं है उसमें। चलिए एक मैं अब ऐसे बना रहा हूँ, अभी मैं इजी ही बना रहा हूँ, अभी अभी धीरे धीरे, अभी क्यों जैसे जैसे कॉन्सेप्ट आप बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे क्वेश्चन का लेवल हम लोग बढ़ाते जाएंगे, ठीक है। अब एक क्वेश्चन मैं ऐसे बना दिया, x प्लस थ्री और x प्लस फाइव, इसकी वैल्यू हमने दे दिया माइनस वन, ठीक है। x प्लस थ्री और x प्लस फाइव की वैल्यू हमने दे दिया माइनस वन।
और यहाँ से फाइंड करने के लिए आपको मैं बनाता हूँ क्वेश्चन, अगर यहाँ थ्री कर लें तो दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ऐसा आप कर सकते हैं। X प्लस थ्री का whole square plus one upon x plus three का होल स्क्वायर। आसान क्वेश्चन अभी बनाया गया है क्योंकि बहुत ज़्यादा बेसिक क्वेश्चन में आसान क्वेश्चन ही होते हैं। सौरभ यादव जी मिलना चाहते हैं तो अभी मैं इलाहाबाद में हूँ, तो इलाहाबाद में मिल सकते हैं, क्यों नहीं मिल सकते हैं। कल मैं ग्वालियर में था, कल परसों दो दिन, इसलिए क्लासेस लाइव नहीं हो पाई थी। ग्वालियर में ऑफलाइन क्लासेस मैं लेने गया था, ऑफलाइन कुछ स्पेशल क्लासेस थी वहाँ पे। इलाहाबाद में भी ऑफलाइन शुरू होने वाला, अभी मैंने ग्वालियर में स्टार्ट किया। ग्वालियर में बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी वहाँ पे जो ऑनलाइन पढ़ते थे, तो वहाँ उन लोगों के लिए मैं गया था। कुछ लोगों ने आंसर बता दिया कि माइनस वन होगा। ये x प्लस थ्री और x प्लस फाइव बराबर माइनस वन दिया हुआ और x प्लस थ्री का whole square plus one upon x plus three का होल स्क्वायर है। फिर से समझिए, देखिए हमको अब क्या चाहिए, अब यहाँ से लगाना है, पहले से सेट नहीं है, पहले से ऐसा दे दिया गया। अब हमको इसमें से चाहिए क्या, x प्लस थ्री यहाँ भी चाहिए और x प्लस थ्री यहाँ भी चाहिए, दोनों जगह x प्लस थ्री चाहिए। तो सबसे पहले इसमें हम देखेंगे क्या x प्लस थ्री है। अगर इसमें x प्लस थ्री नहीं रहेगा तो फिर दूसरा तरीका सोचना पड़ेगा क्या करें हम। तो इसमें हमको x प्लस थ्री पहले से मिल गया, तो हम इस x प्लस थ्री को इस तरफ लाएंगे, इधर x प्लस थ्री को कहाँ लाएंगे, इस तरफ लाएंगे। तो देखिए x प्लस फाइव को हमने यहाँ पे छोड़ दिया, x प्लस फाइव वैसे ही रहेगा, हमने इसको इधर लाया और ये माइनस में वन अपान एक्स प्लस कितना हो गया, थ्री हो गया। माइनस में वन अपान कितना हो गया, थ्री हो गया। ये तो हमारे पास मिल गया, लेकिन हमको यहाँ पे भी थ्री चाहिए था, यहाँ पे भी थ्री चाहिए। तो अगर यहाँ थ्री चाहिए तो हमको दो घटाना होगा, ठीक है, यहाँ दो घटाना होगा, माइनस दो, और इधर भी क्या करना होगा, माइनस दो। दो यहाँ घटाना है और दो यहाँ भी घटाना है। तो यहाँ माइनस दो करने पे ये बन जाएगा हमारा x प्लस कितना, थ्री, और इस पूरे वाले टर्म्स को उठाएंगे और इस तरफ ला देंगे, तो ये वन प्लस में one upon x plus three, और इसको लिखने से यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, माइनस दो आ गया। कितना आ गया, माइनस दो आ गया। देखिए ये वाला माइनस इधर आएगा तो प्लस, ये वाला हमारे पास माइनस दो करने पे तीन हो गया। अब ये वापस वही वाला बन गया कि यहाँ पावर वन, यहाँ पावर वन, यहाँ पे दो गुना जाना है। तो हमने अभी पढ़ा था कि माइनस दो का क्या करेंगे, होल स्क्वायर और माइनस दो, माइनस दो का स्क्वायर कितना होगा, चार, चार माइनस दो कितना आ जाएगा हमारे पास, दो आ जाएगा। आंसर कितना आएगा, दो आएगा। आंसर कितना आएगा, दो आएगा। अलग अलग आंसर गलत गलत नहीं देना आप लोगों को, ठीक है। आंसर आप आराम से लगाइए, जल्दी नहीं है, और सीखिए और फिर वहां से। अमन राजी का दो आ गया, शिव चंद्रपाल जी का भी दो है, तो दो अभी आप लोगों को दिखाई दिया। तो इस तरीके से सोचना पड़ता है। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन वही था, वही आसान वाला क्वेश्चन था, इसको सीधा सीधा हम लिखते तो ऐसे भी लिख सकते थे तो, तो बहुत आसान हो जाता, लेकिन थोड़ा सा इसको ट्विस्ट करके लिखा गया इस तरीके से, तो ये भी आपको जानते रहना पड़ेगा कि किस तरीके से क्वेश्चन बनाए जाते हैं, क्या-क्या उसमें चेंज हो सकते हैं। आइए मैं और आपको बना बताता हूँ कि और कैसे दिया जा सकता है ये।
फिर से देखिए, अगर मैंने ऐसा कर दिया, यदि इस बार हम करते हैं क्या, चलिए ऐसे देखिए normally x plus one by x की वैल्यू हमने दे दिया पाँच, ठीक है, और फाइंड करने के लिए हमने पूछ लिया x square plus one by x square, तो सभी लोग बता देंगे तेईस आएगा, ठीक है, ये बहुत आसान सा चीज़ है, सभी लोग बताएंगे तेईस आएगा, इसमें कुछ ऐसा खास नहीं है। बस मैं यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि इसको किस तरीके से आप लिख सकते हैं जिससे एग्जाम में आपको आसानी हो, ठीक है, मतलब कई किस तरीके से एग्जामिनर लिखेगा और किस तरीके से आप उसको जल्दी लगाएंगे। सेम क्वेश्चन को इतने तरीके से लिखा जा सकता है कि आप वही क्वेश्चन देखेंगे और वही नहीं समझ पाएंगे कि क्या ऐसा हमने पढ़ा था। अब कोई बोलेगा इसको ऐसा नहीं ऐसा लिख देते हैं, ऐसा दिया भी गया है, तो x बराबर ऐसे लिख दिया जाएगा five minus one by x, कई बार ऐसा देखा गया, ठीक है, कई बार ऐसा देखा गया, इस तरीके से लिखा गया है, ठीक है, ऐसा लिखा गया है, तो ये भी दिया जा सकता है। फिर कोई बोला नहीं ऐसा नहीं ऐसा लिख देते हैं, इस पांच को इधर लेते आइए, x माइनस कितना फाइव कर देते हैं और बराबर में हमारे पास माइनस वन बाई एक्स हो गया, ठीक है, ऐसे भी लिखा जा सकता है इसको। फिर कोई बोलेगा नहीं ऐसे नहीं ऐसे लिख देते हैं, इस वाले x का इस तरह गुणा भी कर लेते हैं, तो ये x into x minus five बराबर में कितना लिखेंगे माइनस वन, ऐसा भी लिखा जा सकता है, ऐसा भी आपके एग्जाम में दिया जा सकता है और ऐसा भी दिया जा सकता है। एक ही क्वेश्चन को हमने कितने तरीके से लिखा, तीन अलग अलग तरीके से बताया, इन तीनों में से कोई भी दिया जा सकता है। ये तो स्टैंडर्ड हो गया, नॉर्मली ऐसे ज्यादातर मिलते हैं, ये भी लिखा जा सकता है, ये भी लिखा जा सकता है, ऐसा भी लिखा जा सकता है, ठीक है, इस तरीके से। हाँ जी, एक लोगों ने और बताया कि ऐसा करिए कि वन को इधर लेते आइए, तो वैसा भी कर सकते हैं हम लोग, ठीक है, एक्स प्लस वन और बराबर में क्या होगा फाइव, तो वो एक्स प्लस वन नहीं होगा, एक्स स्क्वायर होगा, ठीक है, वो भी मैं बताता हूँ, अभी वेट करिए, अभी धीरे धीरे आपको सब चीज़ दिखेंगे। ये तो हो गया दिखने का तरीका। फिर से देखिए, और फिर कोई सोचा नहीं ऐसे नहीं ऐसा लिख दीजिए, ठीक है, ऐसा लिख देते हैं, x plus one by x की वैल्यू पाँच है, तो कोई बोला इसका इसमें गुणा कर लेते हैं, तो ये हमारे पास होगा एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर में फाइव एक्स, तो ये तो स्टैंडर्ड हो गया, लेकिन इसको क्वाड्रेटिक बना के दिया जाता है मैक्सिमम टाइम, क्योंकि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन ऐसा इक्वेशन जिसकी हाईएस्ट पावर कितनी होती है, दो होती है, तो ये भी लिख के दिया जाता है। आजकल सबसे ज्यादा ऐसा दिए जाते हैं क्वाड्रेटिक में, और ये पूछा जाता है, ये वाला माइनस में है तो इधर क्या आ जाएगा, प्लस में आ जाएगा।
मेरे पास आएंगे तो सीट मिल सकती है, सीट तो पीडीएफ फॉर्म में ही मिलेगी ना, मैं हार्ड कॉपी सीट नहीं रहती यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिएगा, अब इसको कैसे कैसे लिख सकते हैं, ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया, और बाकी हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। और सभी का आंसर क्या होगा, हाँ जी वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो दूसरा चीज़ हमारे पास क्या है कि यहाँ पे इसका आंसर हमारे पास ओवरऑल सब जगह से यही आएगा, पाँच का स्क्वायर माइनस दो तेईस। तो आंसर तो सेम ही है, लेकिन बस उसको कैसे कैसे लिखा जा सकता है उसके लिए आप तैयार रहिए, ठीक है। अब मैं एक छोटा सा क्वेश्चन, हाइट एंड डिस्टेंस का क्या हुआ? हाइट एंड डिस्टेंस तो हो गया, उसमें क्या करना है, सारे कॉन्सेप्ट बता दिए गए हैं, सीट आपको ऑलरेडी दे दी गई है, आप लगाइए और क्वेश्चन पूछिए, सारे क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे जो भी आपको लगता है। डाउट क्लास बोलेंगे तो डाउट क्लास एक रख लेंगे अलग से, एक डाउट क्लास का एक अलग से ऑप्शन आपके वीडियो में दिखने लगेगा, ठीक है। और वहां से आप क्या करेंगे, कोई भी डाउट आप पूछेंगे उसमें डाउट ही बस हम लोग लेंगे, ठीक है। एक मैं अलग से सेक्शन बनवा देता हूँ, जैसे आपने पढ़ा होगा ट्रिग्नोमेट्री, अलजेब्रा, ज्योमेट्री अलग अलग दिख रहे हैं जो ऐप्स पे दिखते हैं, तो उसमें क्या होगा, एक डाउट भी दिखेगा आपको, उसमें डाउट ही लेंगे। डाउट आप इकट्ठा करके आइए, कल बोलिए कल लगा लेते हैं डाउट क्लास, जैसा आप लोग बताइए, तो सिर्फ उसमें डाउट ले लेते हैं, जो भी टॉपिक का डाउट हो आपका, ट्रिग्नोमेट्री हो, हाइट एंड डिस्टेंस हो, कुछ आप भी मेहनत करिए ना, ठीक है, कुछ आपको भी तो पढ़ना पड़ेगा। आप पढ़िए, मैं बताने के लिए तैयार हूँ, डाउट के लिए कितना भी टाइम लगेगा मैं वो दे दूंगा आपको, ठीक है, बस आप लोग पढ़ के आइए, ठीक है। शांति सिंह, तो आगे आते हैं हम लोग, जैसे क्वेश्चन मैं और देता हूं, अगर मैंने क्वेश्चन ऐसा दे दिया, एक्स स्क्वायर माइनस में रूट तेरह एक्स प्लस वन बराबर जीरो, और फाइंड करने के लिए मैंने दे दिया x square plus one by x square, तो कितना आंसर आएगा बताएंगे। X square minus root thirteen x plus one बराबर जीरो। अभी हम लोग बेसिक अलजेब्रा पढ़ रहे हैं, ठीक है, बेसिक। ऑनलाइन पढ़ने के बाद ऑफलाइन वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना ज़्यादा सीख लिए हैं। ऑनलाइन में अगर आप सब कुछ समझ जा रहे हैं तो ठीक है, वैसे ऑनलाइन में भी सब कुछ बता दिया जाता है आपको, ऐसा कुछ नहीं होता कि ऑफलाइन में अलग से कुछ बताया जाता है, बस एक ही चीज़ अंतर होती है कि आप सामने बैठे होते हैं। और क्वेश्चन तो यहाँ भी पूछ सकते हैं, ठीक है। हमको तो पूरा वही सेम मतलब वैसा ही महसूस होता है ऑनलाइन ऑफलाइन सब जगह।
यहाँ भी आप सामने बैठ के देख रहे हैं, वहाँ भी सामने बैठ के देखते हैं। इसमें सिर्फ आप लोगों के नाम आते हैं। जल्दी ही ऐसा ऐसा भी फीचर्स आ जाएगा कि हम आपके भी चेहरे देख सकेंगे यहाँ से, आपके मोबाइल के कैमरे से हम सभी लोगों को देख सकते हैं यहाँ से। जिसको क्लिक करेंगे वहाँ से डायरेक्ट उसका चेहरा दिखाई देगा। तो आने वाला जो फ्यूचर है वो कुछ इसी तरीके से बनने वाला है, मतलब और अपग्रेड होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा। फिर ऑन ऑफलाइन तो हमेशा के लिए क्या होगा कि एक तो बहुत मतलब नॉर्मल क्लासेस हो जाएंगे, वैसा कोई पढ़ेगा नहीं। ऑनलाइन में ही इतनी टेक्नोलॉजी आपके पास आ जाएंगी। अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, आप लोग बस लिखते जा रहे हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन ये सब नहीं। अभी आंसर बताइए जो दिया गया है। अभी मैंने बताया है, इसको देख के आप कैसे लगाएंगे आंसर। कुछ भी दिया हुआ इस तरीके से मैंने ऐसे दे दिया, मान लीजिए एक और लिख लेता हूं मैं, x माइनस रूट में नाइनटीन एक्स प्लस वन बराबर जीरो, फिर फाइंड करिए x plus one by x. Saurabh Yadav ji का पहले वाले का आंसर आ गया है जो बताए हैं इलेवन, तो इलेवन बिल्कुल सही आपका आंसर है। देखिए यहाँ पे ये जो रूट तेरह है यही तो इधर आएगा, इधर ले जाएंगे तो वही तो आएगा। एक बार मैं बना के दिखा देता हूँ, हर बार आपको क्या करना है, लगाना नहीं है, ठीक है। अब इसको देखिए ध्यान से कि जैसे इसको हम सॉल्व करेंगे, जैसे वही क्वाड्रेटिक वही सेम चीज होता है। अगर इसको हम एक्स से भाग देते हैं, एक्स इसमें भाग देंगे तो कितना आएगा एक्स, इसमें भाग देंगे तो रूट तेरह, इसमें देंगे तो वन बाई एक्स बराबर में जीरो। तो x plus one by x की वैल्यू तो ये वापस क्या आ गई, रूट तेरह आ गई। मतलब जो इस वाले एक्स कोएफिशिएंट के साथ होता है वही यहाँ पे हमारे पास आ गया। यहाँ पे अब ये रूट तेरह आ गया, यहाँ से स्क्वायर ही तो करना था, स्क्वायर करना है अगर हमारे पास तो रूट तेरह का स्क्वायर तेरह माइनस दो और कितना आ जाएगा हमारे पास, ग्यारह आ जाएगा। वापस कितना आ जाएगा, ग्यारह। ये ग्यारह सौ सड़सठ इतना दूर तक कहाँ पहुंच गए? अरे ये छोटा सा क्वेश्चन है, एक दो सेकंड वाला क्वेश्चन है। अब देखिए आगे से, अगर मान लीजिए आप नहीं समझ पाए थे तो अब फिर से समझिए। तो ये जो वैल्यू दी रहती है किस वाले के साथ, इसके साथ वाला, ठीक है, ये एक्स के साथ वाला, ये इसका डबल होगा हमेशा, क्वाड्रेटिक है तो, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या होगा, ये हमारे पास क्या होगा, ये हमारे पास जो भी वैल्यू होगी वही हमारा इधर आके देखिए बाद में इधर इस तरफ आया था। अगर यहाँ पाँच रहता तो यहाँ पाँच आता, यहाँ छः रहता तो यहाँ छः आता, यहाँ सात रहता तो सात आता। अच्छा एक चीज़ और ध्यान देंगे कि ये जो पावर होता है एक्स के, वही यहाँ पे हमारे पास निकलता है। ये नहीं कि एक्स स्क्वायर यहाँ पे आएगा, यहाँ एक्स है तो यहाँ पे x plus one by x, अगर यहाँ एक्स स्क्वायर होता तो यहाँ पे क्या आता है, x square plus one by x square, ठीक है, इस तरीके से देता है। अब यहाँ पे हमारे पास ये कितना आ गया, ग्यारह आ गया। अब इसमें देखिएगा ध्यान से, ये भी वही सेम चीज है। अगर इस वाले एक्स को अलग हम कर लें तो root nineteen into root x है ये, तो यहां से हमारे पास जो निकलेगा, यहां से जो निकलेगा ये root x plus one by root x है, इसकी वैल्यू हमारे पास नाइनटीन आएगी।
Root x plus one by root x, क्यों रूट एक्स होगा? क्योंकि यहाँ रूट एक्स दिया हुआ है और ये इसका डबल है। देखिए यहाँ पे पावर एक है और यहाँ पावर कितना है, एक बटा दो, और ऐसा ही बना रहा था हमारे पास। यहाँ दो था तो यहाँ पावर एक, यहाँ एक है तो यहाँ पे पावर कितना है, एक बटा दो। अगर यहाँ पावर चार तो यहाँ पे क्या रहता, दो रहता। अगर यहाँ पावर पांच तो यहाँ पे ढाई रहता, ऐसे बनता है। अब यहाँ रूट उन्नीस है और यहाँ से पावर को अगर हमको x plus one by x पे जाना है तो ये इसका डबल है। यहाँ पे पावर एक बटा दो होता है और यहाँ पावर एक है, तो रूट उन्नीस का स्क्वायर कितना होगा, रूट उन्नीस का स्क्वायर उन्नीस, दो घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा, सत्रह आ जाएगा। तो इसमें आंसर कितना होगा, सेवनटीन होगा। तो आंसर किसी ने सही नहीं दिया, एक लोगों ने इससे पहला आंसर सही दिया था। अगर इसमें डाउट है किसी को तो बताएं हमको, फिर मैं और एक क्वेश्चन लिख देता हूँ, इसको भी समझिए अगर ज़्यादा दिक्कत है तो। आइए एक मैं और बनाता हूँ, x के पावर फाइव माइनस में थर्टीन एक्स के पावर पाँच बटा दो प्लस एक बराबर जीरो। फाइंड करना है आपको x के power five plus one upon x के पावर फाइव की वैल्यू क्या होगी, पहला। दूसरा मैं लिखता हूँ, सोनू सिंह बोल रहे हैं पता नहीं चला, साढ़े बारह बजे आपकी क्लास की टाइमिंग है, पता क्यों नहीं चला। एक्स रूट एक्स माइनस में रूट फाइव, एक बार मैं देख लेता हूँ क्या है ये हमारे पास, एक्स की वैल्यू हमारे पास है एक्स के पावर तीन बटे चार प्लस वन बराबर जीरो, और यहाँ पे आपको फाइंड करना है एक्स के पावर तीन बटा दो प्लस वन अपान एक्स के पावर तीन बटा दो, इसकी वैल्यू क्या होगी। अब बताएंगे आप इसका आंसर। आपके पास एक मिनट का समय है, जल्दी से बताएंगे इसका आंसर क्या होगा।
एक सौ सड़सठ तीन, अच्छा ऐसा दिख रहा है। चलिए ध्यान से देखते हैं आगे। इसमें देखिए क्या होगा, यहाँ पे हमारे पास दिया है कितना, x के पावर में पाँच बटा दो दिया हुआ है। तो पाँच बटा दो मतलब ये यही आएगा पहले तो यहाँ पे रिजल्ट में हमारे पास, यहाँ पे आएगा x के पावर पाँच बटा दो प्लस वन अपान एक्स के पावर पाँच बटा दो बराबर में कितना आएगा तेरह, ऐसा चलेगा। यहाँ से हमको पूछ निकालना है x के power five plus one upon x के पावर कितना फाइव, ऐसा चाहिए था। तो यहाँ से पावर क्या हो रहा है, दो गुना हो रहा है। पावर अगर दो गुना होता है तो हम सिर्फ क्या करते हैं, तेरह का स्क्वायर माइनस दो यानी वन सिक्स सेवन ऐसा हो जाएगा। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ भी है, यहाँ और आसान है। यहाँ पे देखिए तीन बटे चार है और यहाँ तीन बटे दो है, पावर क्या है हमारा दो गुना है, तो ये रूट फाइव का क्या होगा, स्क्वायर होगा और दो घट जाएगा। सेम उसी तरीके से, तो यहाँ पे तीन आ जाएगा। तो बिल्कुल आप समझ रहे हैं आप लोग क्या कहना चाह रहे थे हम, तो बिल्कुल सही है। तो किस किस तरीके से लिखा जा सकता था ये आपको समझना जरूरी था। अब आगे की तरफ बढ़ते हैं।
कैच। कैच।
कुछ और भी अगर आप पूछना चाहते हैं किसी भी तरीके का कोई क्वेश्चन इससे रिगार्डिंग, यानी जो आप पढ़ रहे हैं, तो आप बता सकते हैं कि कुछ ऐसा होगा या कैसा होगा, तो आप पूछ सकते हैं। आपके लिए क्वेश्चन लाइव फ्री है, आप कभी भी कर सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं अगर अभी इसमें पढ़ रहे हैं अलजेब्रा में, ठीक है। जो टॉपिक आपका चल रहा है उससे आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं।
और आपके हर एक क्वेश्चन का आंसर मैं बता सकता हूँ टेन सेकेंड के अंदर, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी क्वेश्चन आप पूछिए, पुराना हो नया हो, बना के लाइए, जैसे भी लाइए। क्वेश्चन गलत होगा वो भी मैं बता सकता हूँ, क्वेश्चन सही होगा वो बता दूंगा, सही होगा तो आंसर ही बता दूंगा, ठीक है। तो आपको भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे वैसे आप आंसर देखना शुरू कर देंगे, ठीक है। मैं दस सेकंड ज़्यादा बता रहा हूँ, आप और जल्दी भी लगा सकते हैं, और जल्दी, ठीक है। लेकिन जल्दी लगाने का मतलब ये नहीं कोई मेथड है उसके लिए। आपके पास कॉन्सेप्ट, आपके पास क्या होना चाहिए, जो कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूँ वो सीखना है और उसके बाद उस पर प्रैक्टिस करनी है। क्वेश्चन ऑलरेडी इसमें दिए गए हैं, साढ़े बारह सौ से ज़्यादा क्वेश्चन दिए गए हैं सीट में, उसको आपको सॉल्व करना, और क्वेश्चन भी मैं दे दूंगा। हाँ जी, अलजबरा चल रहा है तो अलजबरा ही चलेगा। आज ये पहली क्लास है अलजबरा बेसिक की, और इसके आगे हम लोग क्या करेंगे, अभी धीरे धीरे पढ़ते रहेंगे। अब एक चीज़ और समझिएगा, अभी हमने जो फार्मूला बता रहा था मैं, ये वाला फार्मूला हमने पढ़ा था अभी कि a plus B का होल स्क्वायर माइनस में अगर a minus B का होल स्क्वायर हो तो ये किसके बराबर आता है, फोर ए बी के बराबर आता है। छोटा सा कॉन्सेप्ट यहाँ से भी सीखना है। A plus B का होल स्क्वायर और इसके साथ क्या हो, a minus B का होल स्क्वायर, तो इसकी वैल्यू कितनी आती है, फोर ए बी आती है। हाँ जी सुनील यादव जी, दोनों एक ही चीज़ है, एक पढ़ा रहे हैं हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है। एक फ्री बैच पर से स्टार्ट किए हैं ऐसे, सैटरडे संडे को भी पढ़ा सकते हैं। कितना पढ़ना चाहते हैं? मैं तो एक ही दिन बोलिए तो चौबीस घंटे की क्लास लगाऊं और सारा टॉपिक ही आपका कंप्लीट कर दो, अगर जल्दी करना है तो वो भी हो सकता है। पूरी क्लास सुबह से लेकर शाम, रात, दोपहर सब पढ़ते हैं एक दिन। आप बस समझने के लिए तैयार रहिए, ठीक है। मैं तो पंद्रह पंद्रह घंटे हम लोग पढ़ाते हैं, ठीक है, ऑफलाइन क्लासेस में सुबह छः से रात को नौ बजे तक। तो डिपेंड करता है आप कितना देर तक पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैं तो पढ़ा सकता हूँ जितना देर तक बोलेंगे। अगर आप लोग तैयार हैं तो बताइए, एक ही दिन आपके क्लास में लगाते हैं क्लास चौबीस घंटे वाली, सुबह शाम जब भी आप देखेंगे मैं यही लिखूंगा। अब यहाँ पे क्या होगा कि अगर यहाँ पे हम इस ए को हम एक्स मान लें, हमने ऐसा लिख दिया, ए बराबर हमने एक्स ले लिया और बी बराबर हमने ले लिया वन बाई एक्स, अपने मर्जी से हमने ऐसे ले लिया, ए बराबर एक्स बी बराबर वन बाई एक्स, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या होगा कि यहाँ पे अगर एक्स होगा तो यहाँ पे वन बाई एक्स हो जाएगा, इसका होल स्क्वायर। यहाँ पे अगर x होगा तो यहाँ पे माइनस वन बाई एक्स हो जाएगा, इसका होल स्क्वायर। और यहाँ पे four into x into one by x, ये वाला x x वाले से कट जाएगा। यहाँ पे सिर्फ क्या बचेगा, चार। अगर मान लीजिए सिर्फ आपको इसकी वैल्यू चाहिए, x plus one by x की वैल्यू, अगर इसकी वैल्यू चाहिए तो ये वाला इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, x plus one by x का क्या होगा, होल स्क्वायर होगा, और ये प्लस चार था तो प्लस चार ही रहेगा। अगर इस स्क्वायर को हटाना होगा तो यहाँ से ये क्या आ जाएगा, ये रूट में आ जाएगा इसके, ये इसका आंसर हो जाएगा। सेम इसी तरीके से हाँ ब्रजेश यादव जी पढ़ाएंगे हम और हम ही आपको मिलेंगे, ठीक है। दूसरा चीज़ हमारे पास क्या है कि अगर हम x minus one by x की वैल्यू अगर देखें ध्यान से, तो यहाँ पे क्या होगा कि अगर माइनस निकालना होगा, अच्छा यहाँ थोड़ा सा गलत हो गया, ये वाला प्लस नहीं, ये क्या होगा, माइनस होगा, क्योंकि ये माइनस वाला इधर जा रहा है, तो माइनस वाला निकालना होगा तो ये इधर जाएगा, तो ये होगा हमारे पास x plus one by x का होल स्क्वायर और माइनस में फोर हो जाएगा। तो याद करने का तरीका क्या होगा आपका, याद करने का तरीका क्या होगा आपका कि अगर हमको प्लस वाली वैल्यू निकालनी होगी तो प्लस फोर होगा, अगर माइनस वाले की वैल्यू निकालनी होगी तो माइनस फोर होगा, ठीक है। सुल्तान सर का बैच जल्दी आ जाएगा, जल्दी मतलब दो तीन दिन ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। दूसरा चीज़ आपके पास क्या हो गया, अगर यहाँ पे देखा जाए, अगर यहाँ देखा जाए ध्यान से, क्या देखें, अगर यहाँ पे हम ऐसे लिख दें कि यदि फार्मूला बना लेते हैं इसका, x plus one by x की वैल्यू हमारे पास k दिया हो और हमको पूछा गया हो x minus one by x की वैल्यू, तो इसमें देखिए ध्यान क्या है कि ये प्लस है ये माइनस है, पावर का कोई कन्वर्जन नहीं है, ठीक है, पावर सेम रहेगा, यहाँ वन है तो यहाँ भी क्या रहेगा, वन ही रहेगा। तो अगर यहाँ पे देखिए प्लस से माइनस निकालना है, माइनस निकालने के लिए प्लस वाले का क्या करना होता है, स्क्वायर और चार घटा लेते हैं। हाँ जी, सिर्फ केवल उतना ही है, ठीक है। चलिए इसको देखा जाए ध्यान से, तो x minus one by x निकालना होगा तो ये हमारे पास क्या होगा, k का स्क्वायर करेंगे और चार हम क्या करेंगे, घटा देंगे, k का स्क्वायर करेंगे और हम चार क्या कर लेंगे, माइनस घटा लेंगे। दूसरा चीज ये अगर दिया रहेगा तो अगर हमारे पास, अगर हमारे पास x minus one by x का मान k दिया हो और प्लस का निकालना हो, प्लस जब भी निकालना होगा तो स्क्वायर तो करना ही करना है, लेकिन प्लस वाले में प्लस फोर हो जाएगा और माइनस निकालना होगा तो माइनस फोर हो जाएगा। तो ये कन्वर्जन वाले क्वेश्चन आते हैं, इसके स्क्वायर माइनस फोर या प्लस फोर दोनों होते हैं, माइनस प्लस दोनों चलते हैं। इस पे भी क्वेश्चन बहुत अच्छे अच्छे बन जाते हैं, तो उसको डिस्कस करते हैं हम लोग अभी। कहाँ से ये फार्मूले बने, कैसे बना, ये आपने यहाँ से देखा। ये शुरू में मैंने जो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बताया था फार्मूला, ए माइनस बी का, वो वहीं से मैं निकाल रहा हूँ अभी, ठीक है। वहां से जितने क्वेश्चन बनेंगे वो सभी को हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे अभी।
अब आगे क्या होगा, क्वेश्चन मैंने दे दिया ऐसे कि x plus one upon x plus eleven बराबर में ज़ीरो, और फाइंड करना है आपको x minus one upon x plus eleven बराबर में क्या होगा। चलिए कितने लोग लगा पाएंगे इसको, आपका टेस्ट यहीं से देख लेते हैं हम लोग। जैसा जैसा लेवल आपका आंसर आता जाएगा वैसा वैसा क्वेश्चन का लेवल मैं बढ़ाते जाऊंगा। X plus one upon x plus five बराबर में टू, फाइंड करना है आपको x minus one upon x plus five. अभी मैं सिर्फ दो क्वेश्चन दे रहा हूं, इन दो क्वेश्चनों को अगर आप लगा लेंगे तो इसके ऊपर वाले लेवल पे आएंगे, और जैसे जैसे बताते जाएंगे वैसे वैसे लेवल बढ़ता है। सूरज जी नहीं, छोड़ने की कहीं बात नहीं हुई है, और जो क्लासेस जैसे चल रही वैसे चलेंगे, ठीक है। बट दूसरा भी आ रहा है, ऐसा बस बता दिया गया, ऐसा कुछ नहीं है कि कहीं कोई छोड़ा जा रहा है। सारी क्लासेस जैसे चल रही है वैसे चलेंगे, टाइमिंग जो था वही रहेगा, साढ़े बारह से दो, दो, बाकी मैथ्स वन में जो चल रहा है वो भी चलता रहेगा। आप लोगों को सिर्फ पढ़ना है, ठीक है, आपको सिर्फ अपने पढ़ाई पे ध्यान देना है। दोनों एक ही चीज़ है, अलग-अलग कुछ नहीं है, ठीक है। परसेंटेज में ए इंटू बी बराबर कांस्टेंट का क्या रूल है, तो ये तो बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है, इस पे बहुत अच्छे क्वेश्चन भी बनते हैं और बहुत आसान भी बनते हैं। हाँ बिल्कुल लीजिए, अगर अगर आपको अभी ऑफर मिल रहा है तो आप लीजिए, आपको कुछ ना कुछ अच्छा ही मिलेगा, ठीक है। ब्रजेश यादव जी, तो पहले आप लोग इसका आंसर बताएंगे, कोई आंसर इसका अभी नहीं बताया, मैं आपको दो मिनट का समय देता हूँ, ठीक है। तब तक मैं सुल्तान सर को लेके आता हूँ, आप लोग ट्राई करेंगे हो जाएगा, ठीक है, ऐसा कोई बहुत दिक्कत नहीं है, आसानी से मिल जाएगा। <clears throat> दो मिनट आपके पास है, आंसर एक लोगों का सही आना चाहिए, जीरो नहीं आएगा, मैं इतना बता देता हूँ, जीरो नहीं आने वाला।
सुदेश सिंह जी का कहना है मेंसुरेशन चला दिया जाए, तो मेंसुरेशन स्टार्ट हो चुका है और उसको कंप्लीट करेंगे, आज ही पढ़ाएंगे रात में, ठीक है। तो देखिए इसमें आप लोग अपना जो, जो लोग मैथ स्पेशल वन के होंगे इसमें, उनके लिए मैं बता देता हूँ कि आप लोगों का बैच अब लेट नहीं होगा। एल सी एम एस सी भी आप में चल रहा है इस समय, और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री भी स्टार्ट हो जाएगा, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री भी पढ़ लेंगे और मेंसुरेशन भी कर लेंगे हम लोग, ठीक है। मेंसुरेशन भी क्या करेंगे, आ, करते रहेंगे रात में और जल्दी से जल्दी कर लेंगे उसको। बाकी मैथ स्पेशल टू के जो स्टूडेंट हैं उनको जल्दी नहीं होना चाहिए, क्योंकि उनको थोड़ा धीरे धीरे करेंगे, अभी अब समय है, क्योंकि आपका बैच तो अभी शुरू हुआ है, दो तीन महीने हुए हैं, तो पढ़िए आप छः महीने तक कम से कम पढ़िए। इसका आंसर मैं देख लेता हूँ कितने लोगों ने सही दिया। हमारे हिसाब से किसी का सही नहीं आया क्या? किसी का आंसर सही नहीं आया। चलिए मैं पहले वाले को बताता हूँ। बहुत इजी है बट थोड़ा सा ध्यान से समझना होगा आपको, मतलब गलती कहाँ करते हैं लोग उसको समझिए। सबसे पहले तो ये देखना है आपको, सबसे पहले ये देखना है कि यहाँ यहाँ दोनों जगह सेम है कि नहीं है। तो सेम नहीं है तो सबसे पहला काम करना होगा, सेम करना होगा। दूसरा चीज कि पावर को बढ़ाना है या घटाना है, इन दोनों में से कोई नहीं दिख रहा है। पावर दोनों जगह क्या दिख रहा है, सेम दिख रहा है, मतलब ये कन्वर्जन दोनों प्लस माइनस का सिर्फ है, प्लस से सिर्फ माइनस करना है। लेकिन प्लस से माइनस तभी होता है जब दोनों जगह क्या होते हैं, सेम होते हैं, तभी उसको हम आसानी से कर पाते हैं। तो सेम करना बहुत आसान है, इसमें ग्यारह जोड़ लेंगे हम, इसमें हमने ग्यारह जोड़ दिया ऐसे, और इधर one upon x plus eleven हो गया। ये देखिए यहाँ पे हमने ग्यारह जोड़ा और यहाँ ग्यारह जोड़, यहाँ पहले से था, अगर इधर ग्यारह जुड़ेगा तो इधर भी ग्यारह जुड़ेगा, तो जीरो में ग्यारह जुड़ जाएगा। अब ये हमारे पास आ गया। अब यहाँ से हमको माइनस में जाना आसान है। अब देखिए एक्स प्लस इलेवन और माइनस में one upon x plus eleven अगर करना है तो हमने रूट में बताया था कि इसका स्क्वायर कर लेते हैं, माइनस में चाहिए तो माइनस चार, और ये रूट में एक सौ कितना आ गया, सत्रह आ गया। रूट में कितना आ गया, एक सौ सत्रह आ गया। यहाँ तक सही है। लेकिन क्या आपसे यही पूछा गया है जो रूट में एक सौ सत्रह आएगा? नहीं, आप में यहाँ पे सिर्फ एक्स है, यहाँ पे सिर्फ एक्स है, तो ये वाला ग्यारह इधर जाएगा, ये वाला ग्यारह को हम क्या करेंगे, इस तरफ भेज देंगे। तो ये ग्यारह इधर जाएगा तो इस एक्स को यहीं छोड़ देते हैं, माइनस में one upon x plus eleven अगर ये ग्यारह इधर जाएगा तो रूट में एक सौ सत्रह और ये ग्यारह इधर जाएगा तो ये क्या होगा, माइनस इलेवन। तो ये होगा इसका आंसर कि रूट में 117 माइनस में 11 हो जाएगा। रूट में 117 और माइनस में क्या होगा, 11 होगा। कितने लेक्चर लेगा ये बात करेंगे तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी। जब तक हमारा मन करता है हम तभी तक पूरा पढ़ाते हैं उसको, ठीक है। मैं चाहूँ तो अलजेब्रा आपको तीन चार लेक्चर भी पढ़ा सकता हूँ, मैं चाहूँ तो बीस लेक्चर में पढ़ा सकता हूँ, मैं चाहूँ तो पचास लेक्चर भी पढ़ा सकता हूँ। बट एक औसत चलेगा जब हमको लगता है कि आपको हर एक चीज़ मैं बता दिया, जो जो चीज़ आपको जानना चाहिए, ठीक है, भले आपका पढ़ने में उतना देर तक मन ना करे, ठीक है, तब तक मैं पढ़ाता रहता हूँ। मतलब ऐसा कुछ ना हो कि आपके एग्जाम के लिए कुछ चीज़ें छूट जाएं, ठीक है। देखिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि दो तीन चार पाँच छः घंटे दस घंटे में भी पढ़ा देते हैं, लेकिन दस घंटे में पढ़ाना बहुत चीज़ नहीं है। आपको मैं सारा चीज़ दस घंटे में भी सारे कॉन्सेप्ट डिस्कस कर सकता हूँ, लेकिन उसकी जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जहाँ पे आप लोग गलतियाँ करते हैं, हम उसको बात कर रहे हैं, उसको कंप्लीट करना ज़्यादा जरूरी है कि गलत ना हो। एसएससी के पहले तक करवा देंगे, ठीक है, एसएससी के पहले तक सभी कुछ हो जाएगा और आपका ये तो और जल्दी हो जाएगा मैथ स्पेशल वन, ठीक है। दूसरा वाला देखते हैं हम लोग। अभी आपकी एलसीएम एचसीएफ भी चलेगा, उसके लिए भी तैयार रहिएगा। एलसीएम एचसीएफ आपका बैच अभी थोड़ा देर में स्टार्ट हो जाएगा, दो या ढाई बजे से एक बार देख लीजिएगा अपने सिलेबस शेड्यूल में किस वाले क्लास में एलसीएम एचसीएफ चल रहा है, उसमें चलेगा। हाँ, एसएससी एग्जाम से पहले हो जाएगा, मैं इतना बता सकता हूँ, ठीक है। कभी जरूरत पड़ेगी ज़्यादा क्लास लेंगे हम लोग, कंप्लीट करेंगे, ठीक है, ऐसा जल्दी भी नहीं है, लेकिन जब तक आप आसान आ, आराम से पढ़ सकते हैं आराम से पढ़िए, ठीक है। अच्छा ये दूसरा वाला समझ गए। दूसरा वाला देखिए, x plus one upon x plus कितना था, फाइव था, बराबर में क्या दिया था, अब मैं भूल गया क्या मैंने यहाँ दिया था। X plus one by x one upon x plus के बराबर में कुछ दिया गया था क्या, एक बार जल्दी से कमेंट करके बताइए इसके आगे क्या दिया गया था। ऐसा ही कुछ पूछा गया होगा। अर्थमेटिक चलेगा वहाँ, पूरा अर्थमेटिक वो स्पेशल बैच है, अर्थमेटिक ही चलेगा। दो दिया हुआ था, ओके, यहाँ पे दो दिया हुआ था, यहाँ पे दो दिया हुआ था। तो अब हमको पहले तो दोनों को सेम करना होगा। दोनों को सेम मतलब यहाँ पे पांच हम जोड़ लेंगे और यहाँ पे हमने पांच अगर हमने जोड़ा, पांच अगर जोड़ेंगे तो इधर भी दो में पांच जुड़ जाएगा, ये अब सात हो गया। अब यहाँ से माइनस में जाने के लिए हमको क्या करना होगा, x plus five minus में one upon x plus five.
तो ये जो वैल्यू सात है तो इसका स्क्वायर करके इसमें चार घटा लेंगे और ये रूट में मतलब कितना आ गया, पैंतालीस आ गया। अब यहाँ पे इस वाले को इधर लाना पड़ेगा, ठीक है, ये पाँच इधर आएगा तो एक लाइन हम और यहाँ पे आ जाते हैं इधर, तो x यहाँ रहेगा माइनस में one upon x plus five, तो ये रूट पैंतालीस को हम पंद्रह गुणे तीन कर सकते हैं और तीन, हाँ यानी थ्री रूट फाइव भी लिख सकते हैं, थ्री रूट फाइव भी इसको लिख सकते हैं। ये पाँच इधर आएगा तो पाँच इधर आ जाएगा, ये इसका आंसर होगा। ऐसे क्वेश्चन दिए गए हैं। मैथ्स का टीचर बनना है तो आप बस वीडियो देख लीजिएगा सारे, कोई बुक वुक पढ़ने से कुछ नहीं होता है। परसेंटेज से शुरू होगा। आज उसका एक डेमो भी आपको मिल जाएगा परसेंटेज का। आज रात में एक वीडियो अपलोड होंगे एप्लीकेशन पे भी और यूट्यूब चैनल पे भी। तो ये हमारे पास क्या हो गया, ये आ गया। अब थोड़ा सा इसको एक आसान क्वेश्चन भी देख लेते हैं। इसमें अभी लेवल वाले क्वेश्चन पे भी आएँगे नेक्स्ट क्लास में हम लोग। अभी मैंने बस बेसिक चीजें बताई है कन्वर्जन का, बाकी क्वेश्चन के जो चेंजेस हो सकते हैं वो बताएँगे। प्लस फाइव, क्या नीचे में हमने वहाँ पे माइनस फाइव लिखा था क्या? माइनस फाइव रहेगा तो उधर जाके प्लस हो जाएगा, प्लस रहेगा तो माइनस, जैसा दिया रहेगा, ठीक है, वो देख लेंगे आप लोग एक बार। मैंने देखा नहीं, अब तो मैंने हटा दिया इसको। तो भी और एक देख लेते हैं, जैसे कभी कभी ऐसा भी दिया रहता है कि x के पावर दिया है 201 प्लस वन अपान एक्स के पावर 201, कोई भी नंबर लिख सकते हैं। इसकी वैल्यू मान लीजिए चार दिया है और फाइंड करने के लिए आपसे पूछा है x के पावर 201 माइनस वन अपान एक्स के पावर 201, हो गया ये। तो यहाँ पे देखिए कोई चेंजेस नहीं है। ऑफलाइन पढ़ाते हैं, ग्वालियर में ऑफलाइन पढ़ाते हैं और इलाहाबाद में ऑफलाइन शुरू हो रहा है, और बाकी सुल्तान सर की क्लासेस पहले से चलती है ऑफलाइन क्लासेस, और इलाहाबाद में मैंने बहुत दिनों से पढ़ा रहा हूँ, लेकिन अभी ये कोई बैच नहीं है इलाहाबाद में ऑफलाइन मेरा। सुल्तान सर की क्लासेस ऑफलाइन है, वहीं पे हम भी मिल जाएँगे, वहीं रहते हैं हम भी, ठीक है। अर्थमेटिक पढ़ाया जाएगा, अर्थमेटिक होगा, एडवांस दोनों होगा, लेकिन अभी अर्थमेटिक से शुरू होगा। तो यहाँ पे देखिए कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे सिर्फ प्लस से माइनस में जाना है, पावर ऑलरेडी सेम है, ये दोनों रेसिप्रोकल भी है। तो यहाँ पे क्या होगा कि चार का स्क्वायर होगा और इसमें हम घटा लेंगे कितना, चार का स्क्वायर माइनस में चार, लेकिन किसमें, रूट के अंदर। तो सोलह माइनस चार रूट में बारह लिख लीजिए या तो टू रूट थ्री लिख लीजिए, ये बिल्कुल सही होगा। टू रूट थ्री आप लोगों का सही आंसर था, रूट बारह भी सही होगा। अच्छा, इसके अलावा और क्या, अगर मैं ऐसा लिख दूँ x plus one by x की वैल्यू फाइव लिख दूँ, किसका लिख दूँ, फाइव लिख दूँ। फाइंड करने के लिए अगर मैं दे दिया कि चलिए इसको निकालिए x square minus one by x square, फिर क्या होगा, इसका आंसर बताएँगे आप लोग। इसका बताइए, देखिए कितने लोग सही पर।
कहाँ पर? इलाहाबाद में सिविल लाइन, अगर आप इलाहाबाद के हैं तो इलाहाबाद में सिविल लाइन पत्रिका चौराहे के पास। अगर आप ग्वालियर में मिलना चाहते हैं तो ग्वालियर में फूलबाग में, ठीक है, ग्वालियर में कहाँ पे? फूलबाग में मिलेंगे हम। X plus one by x की वैल्यू फाइव है और आपको निकालना है x square minus one by x square. बाकी मुखर्जी नगर में मिल जाएंगे आपको, मुखर्जी नगर में आप मुखर्जी नगर दिल्ली में भी मिल सकते हैं, वहाँ भी हम आपको तीन दिन रहते हैं। तो इन तीनों शहरों में अभी फ़िलहाल में आपको हम मिल सकते हैं, दिल्ली मुखर्जी नगर, इलाहाबाद सिविल लाइन और बाकी ग्वालियर में फूलबाग। ओके, इलाहाबाद में सिविल लाइन, अभी मैं इलाहाबाद में ही हूँ। ब्रजेश यादव जी का बिल्कुल सही आंसर है इस बार, शायद एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, सही है ना? हाँ बिल्कुल सही है, आपका आंसर सही है, लेकिन हाँ चलिए ठीक है, ऐसे ही लगा लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। देखिए इसमें क्या होगा, यहाँ पे इसको हम ऐसा लिख सकते हैं क्या, x plus one by x, और इसको लिख सकते हैं x minus one by x. इसको इस तरीके से लिखा जाता है। ये माइनस बीच में जब भी आता है तो ये वाला फार्मूला हमारा अप्लाई हो जाता है अलजेब्रा का, a square minus b square. ये होता है ए प्लस बी और एक होता है ए माइनस बी। तो यहाँ पे एक x plus one by x होगा, एक x minus one by x होगा। तो ए प्लस बी और क्या होगा हमारे पास, ए माइनस बी होगा। तो यहाँ पे हमारे पास प्लस वाले की वैल्यू तो ऑलरेडी हमारे पास कितना दिया है, पाँच दिया है, और माइनस वाले की वैल्यू आप निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, अभी थोड़ा देर पहले हमने बताया था, अगर प्लस की वैल्यू पाँच है तो माइनस की वैल्यू निकल जाएगी। प्लस से माइनस में जाने का तरीका जो अभी था, अभी हमने सीखा था कि हम पाँच का स्क्वायर कर लेंगे और इसमें चार घटा लेंगे। तो चार घटा लेंगे तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस, से रूट में इक्कीस आ जाएगा। तो यहाँ रूट इक्कीस हो जाएगा और आंसर कितना हो जाएगा, फाइव रूट ट्वेंटी वन। शायद किसी ने twenty five root twenty one, Saurabh Yadav ji बिल्कुल रूट ट्वेंटी वन होगा। तो ये ध्यान देंगे हम लोग कि ये प्लस, ये प्लस से माइनस निकल गया और इन्हीं दोनों को गुणा करने पे ये आंसर आ जाएगा हमारे पास, क्योंकि इन दोनों का यही फार्मूला होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो इसको हम ध्यान देंगे, यहाँ पे लोग गलत कर देते हैं गलती से, ठीक है, तो गलत नहीं करना है आपको ऐसे क्वेश्चनों में। एक और मैं देता हूँ, एक यहाँ से एक और अच्छा क्वेश्चन बनता है जो कई बार पूछा जाता है।
अगर आपको ऐसा दिया हो कि x plus one by x की वैल्यू चार दी हो और आपसे पूछा जाए x का मान बताइए, अगर आपको x minus one by x की वैल्यू वन दी हो, आपसे पूछा जाए x का मान बताइए, अगर आपको x plus one by x की वैल्यू थ्री दी हो और पूछा जाए बताइए x cube plus one by x square. अब देखिए ये क्वेश्चन अभी किसी एग्जाम में आया था, यूपी के जो स्टेट लेवल का एग्जाम होता, और कई कई बार स्टूडेंट ने मेरे को व्हाट्सअप भी किया था। वैसे ये तो है गलत, ठीक है, गलत का मतलब ये नहीं है कि ये क्वेश्चन गलत, क्वेश्चन सभी सही होते हैं, बट उस ऑप्शन के हिसाब से ये डेटा नहीं होना चाहिए। ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पे या तो क्यूब या तो क्या होना चाहिए स्क्वायर, या तो दोनों दोनों स्क्वायर या दोनों दोनों क्यूब होने चाहिए। बाकी आप लगा सकते हैं, इसका भी आंसर आएगा, रूट में आएगा, ऐसा भी हो सकता है। <coughs> चार से सब्ट्रैक्ट करना है, हाँ इसमें चार से कर दिए, हमने बताया था, पूरा वीडियो देखेंगे तो समझ में आ जाएगा विक्रांत जी, ठीक है। पटना में भी जल्दी से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, पटना में आपका दिसंबर फर्स्ट वीक से शुरू हो जाएगा क्लासेस, बट अभी मैथ स्पेशल नहीं शुरू हो रहा, अभी वहाँ पे जीएस स्पेशल से शुरू हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए क्या होगा, कैसे निकालेंगे आप लोग। जैसे एक, एक मैं बताता हूँ आपको सॉल्व करके कि अगर हमारे पास ये प्लस है तो क्या माइनस निकाल सकते हैं, यहाँ से माइनस निकाल सकते हैं। कैसे, चार का स्क्वायर सोलह और उसमें चार घटा लेंगे रूट बारह, रूट बारह मतलब टू रूट थ्री, अभी हमने देखा था। अगर इन दोनों को जोड़ दिया जाए, इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो ये वाले और ये वाले कट जाएँगे, एक्स और एक्स कितना होगा टू एक्स होगा, और ये four plus two root three हो जाएगा। दो से फिर से कट गया, ये एक्स का मान आ गया हमारे पास two plus root three, two plus कितना आ गया रूट थ्री, ये पहले वाले का आंसर हो गया। दूसरे वाले में अगर हम देखें यहाँ पे अगर हमारे पास माइनस दिया है और हमको प्लस चाहिए तो माइनस से जब प्लस में जाते हैं तो देखिए ये वन का स्क्वायर तो वन ही होगा और चार जोड़ते हैं, जब प्लस में जाना तो चार जोड़ते हैं तो चार जोड़ेंगे तो रूट फाइव हो जाएगा। अब अगर इन दोनों को जोड़ दे तो ये दोनों कट जाएँगे, एक्स एक्स कितना होगा टू एक्स और रूट फाइव प्लस वन, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई root five plus one by two आ गई। सेम इसी तरीके से इसको भी देख लेते हैं और ऐसे ही इसको लगाएँगे, बट ये क्वेश्चन हमारे हिसाब से इनकम्प्लीट है। ऐसा कई लोग व्हाट्सअप किए थे हमको और ये कोई आया था एग्जाम में, हो सकता है ऑप्शन गलत दे दिया हो या तो हो सकता है आपके पास अगर क्वेश्चन सही मानते हैं तो ऑप्शन गलत है, अगर ऑप्शन सही मानते हैं तो क्वेश्चन गलत है, ठीक है, तो दोनों हो सकता है। वैसे हमारे हिसाब से दोनों सेम होने चाहिए, लेकिन आप लगा कुछ भी सकते हैं, बट ऐसा कैलकुलेटिव क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं, वो गलती से दिया होगा। तो यहाँ x minus one by x की वैल्यू हमारे पास क्या है, x minus one by x की वैल्यू कैसे निकलेगी, तीन का क्या करेंगे स्क्वायर, तीन का क्या करेंगे स्क्वायर, तीन का स्क्वायर कितना आ जाएगा नौ, और इसमें से हम चार घटा लेंगे तो रूट में कितना आ गया फाइव। अब यहाँ पे देखिए ध्यान से, इन दोनों को जोड़ दिए तो टू एक्स की वैल्यू हमारे पास थ्री प्लस रूट फाइव आ गया, और यहाँ से एक्स की वैल्यू हमारे पास three plus root five by कितना आ गया टू। पूछा गया था आपसे x cube plus one upon एक्स स्क्वायर का मान। अब इतना कैलकुलेशन तो नहीं आना चाहिए आपके एग्जाम में, लेकिन अगर ऐसा दिया है बट ऑप्शन नहीं दिया था रूट में, मतलब वो क्वेश्चन में गलत कुछ टाइप कर दिए होंगे, बट इसको लगाना होगा तो इस तरीके से आप लगा के इसका सही आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। इसको भी आप क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं, कॉमन लेके कैलकुलेशन करेंगे तो आंसर आ जाएगा। सिविल लाइन पे किस कोचिंग में, सिविल लाइन पत्रिका चौराहे से जो रोड कंपनी बाग की तरफ जाती है उस पर संदीप सर क्लासेस नाम से क्लास होगी, वहाँ पे आप मिल जाएंगे। तो हाँ, दिल्ली में दिल्ली में मुखर्जी नगर में भंडारा चौक पे स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। अभी शुरू नहीं हुआ है, हो जाएगा। क्लासरूम रेडी हो गए, क्लासेस शुरू होंगी। तो ये ये तो हो गया आपका इस तरीके से निकालना कैसे कैसे हमने किया। तो ये आपका एक बेसिक लेसन था, आपका बेसिक चीज़ थी अलजेब्रा का। बेसिक मतलब सिर्फ अभी हमने आज पढ़ा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, फिर अभी हम लोग आगे और बहुत कुछ इसमें सीखेंगे। तो हमने यहाँ से अभी यही चीज़ सीखा, अभी ए प्लस बी का होल स्क्वायर बहुत कुछ इसमें जानना बाकी है। हमने ये सीखा कि पावर को अगर डबल करना है, डबल दो गुना करना होगा तो जो भी नंबर दिया होगा उसका स्क्वायर करके दो घटा लेंगे, पहला कॉन्सेप्ट। दूसरा, पावर को सेम में रहना होगा तो सेम सेम मतलब कि सेम सेम का मतलब पावर प्लस से माइनस करना हो या माइनस से प्लस करना हो तो कैसे करेंगे। फिर क्वेश्चन को कितने अलग अलग तरीके से दिया जा सकता है वो भी आपको डिस्कस किया गया है यहाँ पे, कितने अलग अलग तरीके से हम उसको लिख सकते हैं ये भी बताया गया है। बाकी पावर डबल का मतलब ये होता है कि डबल कितना भी डबल कर सकते हैं, ठीक है, जैसे भी डबल आप करते जाएंगे उसका आंसर आपको बनता जाएगा। जैसे मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ कि आप कहीं से भी शुरू करिए, आप कहीं से भी शुरू करेंगे और ये डबल होता जाएगा। यहाँ पे देखा जाए अगर x plus one by x हमने मान लिया इसके पावर में एक बटा दो और इसके पावर में एक बटा दो, इसका डबल होगा तो होगा x plus one by x होगा, अगर इसका दो गुना हो गया तो। फिर यहां से दो गुना हो जाएगा तो ये हो जाएगा x square plus one by x square. फिर यहां से दो गुना होगा तो x के power four plus one by x के पावर फोर। यहां से दो गुना होगा तो x के power eight plus one by x के पावर एट। फिर ऐसे यहां से दो गुना होगा तो x के power sixteen plus one upon x के पावर सिक्सटीन, और ऐसे ये चलता जाएगा, जहां भी चाहे वहां कर सकते हैं। यहां से और नीचे जाएंगे तो x के पावर एक बटा four plus one upon x के पावर एक बटा फोर, इधर नहीं जाते हैं, इधर जा रहे हैं अगर तो दो गुना। तो दो गुना मतलब ऐसे आप कहीं भी जा सकते हैं, किसकी भी वैल्यू दिया हो, और हर जगह एक ही कॉन्सेप्ट लगेगा कि k square minus two. Doubt आप अलजेब्रा का बता दीजिए अगर कोई डाउट है तो, ठीक है। भोलू पांचाल जी, ठीक है। कानपुर में नहीं अभी, कानपुर में ऐसा नहीं, कानपुर में बहुत सारे लोग हैं जो पहले से पढ़ाते हैं, हमारे काफ़ी जान पहचान के लोग भी हैं। तो <clears throat> अगर आपको वहाँ पे कुछ पढ़ना होगा तो आप ज़रूर बात कर लीजिएगा हमसे। तो यहाँ पे k square minus two, k square minus two, ठीक है, के स्क्वायर माइनस टू होगा। अब दूसरा चीज़ आपको देखिए कहीं से भी कहीं पे जाना हो, जैसा मैं एक एग्जांपल भी लेके बता देता हूँ कि जैसे अगर आपके पास ऐसा हो कि x plus one by x की वैल्यू अगर आपके पास तीन दिया है। अब यहाँ से आपको मान लीजिए स्क्वायर में जाना है, x square plus one by x square पे, तो हमने क्या किया, तीन का स्क्वायर कर लिया, दो घटा लिया, ये सात आ गया। अब यहाँ से किसी की इच्छा हुई कि चलिए चार पे चलते हैं, ठीक है, तो चार पे अगर जाना होगा तो यहाँ फिर से स्क्वायर करना होगा, फिर सात का स्क्वायर माइनस में दो, ये कितना आ गया फोर्टी सेवन। फिर किसी को स्क्वायर पे जाना है तो आप यहाँ से एट पे भी जा सकते हैं, ऐसे आप कहीं भी जा सकते हैं। पावर डबल जब भी होता जाएगा आपको सिर्फ क्या करना है, आपको सिर्फ क्या करना है, स्क्वायर करके सिर्फ दो घटा लेना। ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि हमने अभी कॉन्सेप्ट पढ़ा इस पे, ठीक है। हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा क्या, हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा यहाँ पे, हमने कॉन्सेप्ट क्या पढ़ा, हमने यहाँ पे पढ़ा कि पावर को कभी भी डबल करना हो तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर वाले फार्मूले से ये क्या होगा कि के का स्क्वायर माइनस टू मतलब स्क्वायर करके दो घटा लेते हैं। तो ये प्रोसेस कहीं भी चल सकता है, one by four, one by two, one by one, two, four, eight, sixteen, thirty two, ऐसे कहाँ तक, जहाँ तक भी आप जाए इनफाइनाइट टाइम्स तक स्क्वायर करते रहिए, दो घटाते रहिए, आप बढ़ते जाएंगे। वापस भी आना सीखेंगे हम लोग, रिड्यूस करना भी आपको सीखना होगा क्योंकि जैसे आप बढ़ रहे हैं वैसे वापस भी आएंगे और वापस आने वाला भी इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। हाँ जी, क्लासेस हर जगह चलेंगी, ठीक है, क्लासेस हर जगह चलेंगी, यहाँ जैसे चल रहा वैसे चलेगा और वहाँ पे जैसा चलेगा वैसे चलते रहेगा, ठीक है। क्लासेस में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, आप सिर्फ अपने पढ़ाई पर ध्यान देंगे, ठीक है। और कोई भी ऐसी कोई प्रॉब्लम ऐसा कुछ नहीं है कि हम कहीं छोड़ रहे हैं या कहीं पढ़ रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ मत सोचिएगा। नॉर्मली दोनों क्लासेस चलती रहेंगी और हमेशा चलेंगे ऐसे ही। तो चला जाए फिर आज की क्लास को यहीं रोकते हैं क्योंकि अभी दूसरी क्लास शुरू होगी आपकी L C M and S C F की, ठीक है। तो वो क्लासेस के लिए आप तैयार हो जाइए पढ़ने के लिए, वो भी क्लासेस आपको आधे घंटे में मिल जाएंगे। Maths by DP Singh PDF website पे पड़ी हुई है, आप जाइए, फ्री डाउनलोड का ऑप्शन होगा वहाँ पे, वहाँ पे फ्री डाउनलोड में सारी पीडीएफ मैंने डाल दी है। क्लास नोट्स, ज्योमेट्री के सबसे अपडेटेड क्लास नोट्स भी पड़े हैं, अलजेब्रा के क्लास नोट्स हैं, सारे सारे क्लास नोट्स हैं, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। फ्री डाउनलोड वाले ऑप्शन में जाएंगे वहाँ पे मिलेगा आपको, ठीक है। फ्री डाउनलोड वाले ऑप्शन में सारे बुक के ऑप्शन मिल जाएंगे, सारे सीट भी मिल जाएंगे आपको, ठीक है। डाउट आप भेजेंगे तब तो लेंगे, कैसा डाउट है, क्या डाउट है बताइए मेरी वेबसाइट पे, ठीक है, जो सिर्फ हमने बनाया है, आप लोगों को सबको तो पता ही है। तो चलिए ठीक है, हाँ जी, मेंसुरेशन कंटिन्यू हो जाएगा आज से, ठीक है। मेंसुरेशन आज पढ़ाया जाएगा, मेंसुरेशन के लिए तैयार रहिए। आप खुद ढूंढ लीजिए रवि प्रताप सिंह जी, अच्छा व्हाट्सएप पे सेंड किए हैं, किस टॉपिक का क्वेश्चन है? अब मैं अभी फ़ोन लिया नहीं हूँ अपना, चार्ज में लगा के मैं आया हूँ। टॉप क्वेश्चन ऐसे बता दीजिए ना, मैं ऐसे बता दूंगा, इसमें ऐसा मुश्किल कुछ होता नहीं है। या चलिए मैं व्हाट्सएप पे ही भेज दूंगा। मेंसुरेशन आज ही चलेगा, मेंसुरेशन आज चलेगा। मैंने बताया ना कि अगर डाउनलोड नहीं हो रहा एप्लीकेशन से तो आप वेबसाइट पे जाइए, फ्री डाउनलोड मिल जाएगा। रिकॉर्डेड कोई वीडियो नहीं होती है, लाइव सब होती हैं, आप देखते नहीं होंगे, ठीक है आशुतोष कुमार जी। रिकॉर्डेड नहीं, लाइव होते हैं, बस टाइम आप लोग ऐप पे थोड़ा ध्यान लगाएंगे तभी दिखेगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी हम लोग करेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है।